आपका part two on the face of it part one में कंप्लीट कर चुका हूँ। तीन पार्ट्स की मैंने कहा था, तीन पार्ट्स इसके तैयार करने हैं हमको। पहला पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब तक हमने पढ़ा था कि दो लोगों में बातचीत हो रही है, मिस्टर लैम और डेरी। दोनों ही हैंडीकैप्ड हैं किसी ना किसी प्रकार से। और जो मिस्टर लैम्ब है उसकी एक पैर विस्फोट में उड़ गई है बॉम्ब से, और डेरी जो है उसका चेहरा आधा जला हुआ है, एसिड से जल गया है। मिस्टर लैम्ब बगीचे में बैठा हुआ है तो डेरी वहां पे आता है, दीवार कूद करके आता है और डेरी अपनी समस्याओं को वहां पे बताता है कि किस तरह से लोग मेरे चेहरे से आ, डरते हैं और तुम नहीं डरे क्या। सारी बातचीत उन दोनों के बीच में होती रहती है। और आ, वो लास्ट में कहता है कि मुझे सिर्फ मेरी माँ ही प्रेम करती है, मेरी माँ मुझे चूमती है मेरे चेहरे को, क्योंकि मेरा चेहरा इतना भयानक है कि कोई मेरे चेहरे को चूमना नहीं चाहता, और मेरी माँ भी सिर्फ इसलिए चूमती है क्योंकि उसे चूमना पड़ता है, अपना प्यार दिखाना पड़ता है। तो यहाँ पे वो कहना चाहता है, आ, मिस्टर लैम्ब उससे कहता है कि क्या तुम किसी को चूमना चाहते हो, कुछ इस तरह की बातें होती हैं, तुम्हारा दूसरों के बारे में क्या विचार है। तो पेज नंबर 77 हमने कंप्लीट कर लिया था। पेज नंबर 77 की लास्ट लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट लगी मुझे, इसको दोबारा से मैं देख लेता हूं एक बार। पेज नंबर 77 यहां से ले लेते हैं। मिस्टर लैम्ब कह रहा है टिन डजेंट हर्ट बॉय, कि जो लोहा है वो मेरे पैर को चोट नहीं पहुंचाता है। When it came off did it, क्या जब तुम्हारा पैर उड़ा था विस्फोट में, क्या तब दर्द हुआ था? सर्टेनली, निश्चित ही। डेरी एंड नाउ और अब, I mean where the tin stops at the end, जहां पे लोहे की पैर जहां से शुरू होता है तुम्हारे, क्या वहां पे दर्द करता है लोहा? Mister Lamb now and then, कभी कभार करता है। In wet weather it doesn't signify, जब थोड़ा सा नमी वाला मौसम होता है, बारिश का सा मौसम होता है, तब मेरे दर्द होता है। It doesn't signify, लेकिन इससे मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, मैं उस दर्द को सहन कर लेता हूं। डेरी, फिर डेरी कहता है, बहुत अच्छी लाइन है ये, oh that something else they all say, अरे यही तो वो लोग, वो सभी लोग कहते हैं। क्या कहते हैं देखिए, क्या सुना डेरी ने, look at all those people who are in pain and brave and never cry and never complain and do not feel sorry for themselves. लोग कहते हैं look at all those people, उन लोगों को देखो, who are in pain, जो दर्द में होते हैं, एंड ब्रेव, और बहुत ही बहादुर होते हैं, एंड नेवर क्राई, और कभी भी रोते नहीं है, एंड नेवर कंप्लेन, और ना ही वो शिकायत करते हैं, and do not feel sorry for themselves, और डोंट फील सॉरी, और ना ही वो अपना दुख व्यक्त करते हैं। तो ये एक सीख यहाँ पे डेरी को दी जा रही है कि तुम्हारा आधा जला हुआ चेहरा है, कोई बात नहीं, शिकायत मत करो, अपनी परेशानियों को दूसरों के सामने रो मत। तो डेरी कह रहा है इसीलिए लोग कहते हैं, क्योंकि मिस्टर लैम ने कहा ना कि मुझे दर्द होता है लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता, जबकि डेरी अपने चेहरे को लेकर के दुखी है, परेशान होता रहता है। Mister Lamb, page number 78, और यहीं से हमारा सेकंड पैरा, सेकंड पार्ट स्टार्ट हो रहा है आज। मिस्टर लैम, मिस्टर लैम कह रहे हैं आई हैवंट सेड इट, मैंने तो नहीं कहा ये जो तुमने बात कही है। And think of all those people worse off than you, फिर डेरी कह रहा है उन लोगों की सोचो जो तुमसे भी ज्यादा बुरी स्थिति में है। थिंक, सोचो, you might have been blinded, तुम अंधे हो सकते थे, और बॉर्न डीफ, या फिर तुम बहरे पैदा हो सकते थे, और have to live in a wheel chair, तुम्हें पहियों वाली चेयर पे बैठ, तुम पहियों वाली चेयर पे जीवन जी सकते थे, और be daft in your head and dribble, और तुम अपने डाफ्ट मीन्स पागल होना, तुम पागल हो सकते थे, एंड ड्रिबल, या फिर तुम्हारे कोई ऐसा घाव लग सकता था जो हमेशा फूटता रहता, रिश्ता रहता। तुम जैसी स्थिति में हो अभी तो ठीक है, तुम ऐसे हो सकते थे, तब क्या होता। And that is all true, you know it, और ये सच है, तुम इस बात को जानते हो कि हम और भी बुरी स्थिति में हो सकते थे। हम जैसी भी स्थिति में हैं, हमें हमारी परेशानियों को दूसरों के सामने रोना नहीं है। हम उससे भी ज़्यादा बुरी स्थिति में हो सकते थे। कुछ और भी लोग हैं जो और ज़्यादा बुरी स्थिति में होते हैं, हम तो फिर भी अच्छी स्थिति में हैं। तुम्हारा चेहरा जला हुआ है, मेरी सिर्फ एक पैर टूटा हुआ है। Derry, it won't make my face change, लेकिन इससे मेरे चेहरे पर तो कोई परिवर्तन होगा नहीं इन सब बातों से। Do you know, one day a woman went by me in the street, एक दिन एक महिला गली में मेरे पास होकर गुजरी थी। I was at bus stop, मैं बस स्टॉप पे खड़ा हुआ था। And she was with another woman, और वो एक दूसरी महिला के साथ में थी। And she looked at me, और उस महिला ने मेरी तरफ देखा। एंड शी सैड, और फिर वो बोली, whispered, only I heard her, धीमे से बोली, केवल मैंने सुना था उस महिला को। शी सैड, उसने कहा उस महिला ने, लुक एट दैट, इसको देखो, that is a terrible thing, कितना भयानक लड़का है ये, कितना भयानक चेहरा है इसका।
That is a face only a mother could love. इसका ऐसा चेहरा है कि सिर्फ इसको एक माँ ही प्यार कर सकती है और कोई इसको प्यार नहीं कर सकता। मिस्टर लैम, मिस्टर लैम बोल रहा है, so you believe everything you hear then, फिर जो तुम सुनते हो क्या तुम्हें उस पर विश्वास होता है? डेरी, इट वाज क्रूअल, कि ये बिल्कुल कड़वा था जो उन्होंने बोला कि मेरे चेहरे को देखकर, क्रूअल यहाँ से मतलब बेटर, कि ये कड़वा सत्य था उन्होंने जो बोला कि मेरा चेहरा जला हुआ है, मेरी माई मुझको प्रेम करेगी। तो मिस्टर लेम ने कहा कि क्या तुम जो सुनते हो उस पर विश्वास कर लेते हो? Mister Lamb, maybe not meant as much, हो सकता है उसका वो अर्थ नहीं हो जो महिला ने कहा कि इसको सिर्फ इसकी माई प्रेम कर सकती है, मे बी हो सकता है नॉट मींट एज सच, कि उसके बोलने का ये मतलब ना हो, just something said between them, कुछ चीज उन दोनों के बीच में हुई होगी, दोनों महिलाओं के बीच में उन्होंने बात की थी कुछ। Only I heard it, I heard, केवल मैंने सुना था, मैंने सुना उनको कि वो महिला कह रही थी कि कोई इसके नहीं चूम सकता। Mister Lamb, and that is, and is that the only thing you ever heard anyone say in your life? क्या तुमने केवल यही चीज सुनी है अपने जीवन में जो किसी ने कुछ तुमसे कहा है? And is that the only thing, क्या केवल यही चीज है यू एवर हर्ड, जो तुमने सुनी है, anyone say in your life, तुम्हारे जीवन में क्या लोगों ने सिर्फ यही कहा है कि इसका चेहरा बेकार है और कुछ नहीं कहा तुम्हारे बारे में? Oh no, I have heard a lot of things, अरे नहीं नहीं, केवल यही नहीं सुना मैंने, बहुत सारी चीजें लोगों ने मेरे बारे में कही हैं। Mister Lamb, so now you keep your ear shut, ऐसा करो अब तुम अपने कान बंद कर लो, सुनो ही मत लोगों की। यू आर पेक्यूलियर, तुम बड़े अजीब हो, तुम बड़े विचित्र हो, डेरी कह रहा है। यू से पेक्यूलियर थिंग्स, तुम अजीब बातें करते हो, बड़ी स्ट्रेंज विचित्र बातें करते हो, तुम कुछ अलग प्रकार की बातें करते हो। You ask questions and I do not understand, तुम प्रश्न भी पूछते हो और मेरी समझ में नहीं आता कि क्या पूछा है तुमने। Mister Lamb, I like to talk, मुझे बात करना पसंद है, हैव कंपनी, लोगों के बीच में रहना पसंद है। You don't have to answer questions, तुम्हें प्रश्नों का जवाब देने की आवश्यकता नहीं है। You don't have to stop here at all, ना ही तुम्हें यहाँ रुकने की आवश्यकता है। द गेट इज ओपन, दरवाजा खोला हुआ है। डेरी, यस, हाँ, बट, लेकिन।
Mister Lamb, I have a hive of bees behind those trees over there, कि मेरे यहाँ बगीचे में हाइव छत्ता है। किसका? मधुमक्खियों का। मधुमक्खियों का छत्ता है बिहाइंड दोज ट्रीज, उन पेड़ों के पीछे। ओवर देयर, वहाँ देखो। Some hear bees and they say bees buzz, कुछ लोग सुनते हैं मधुमक्खियों को और वो कहते हैं बीज बज, कि मधुमक्खियाँ भिन भिनाती हैं। कुछ लोग मधुमक्खियों की आवाज़ सुनते हैं और कहते हैं मधुमक्खियाँ भिन भिनाती हैं। But when you listen to bees for a long while, लेकिन जब तुम मधुमक्खियों को देर तक सुनते हो, दे हम, वो गुनगुनाती हैं। एंड हम मीन्स सिंग, और गुनगुनाने का मतलब गाती हैं। I hear them singing my bees, मैं मेरी मधुमक्खियों को गाते हुए सुनता हूँ। तो मिस्टर लैम कहना चाहता है कि ये लोगों का नजरिया है कि वो किस प्रकार से चीज़ों को देखते हैं। कुछ लोगों ने तुम्हारे चेहरे को देखकर भयानक कहा होगा, कुछ को तुम्हारे चेहरे पर दया आई होगी, कुछ ने तुम्हारे दूसरे गुणों को देखा होगा, जैसे मधुमक्खियों की, कोई कहता है भिनभिनाती हैं, किसी को गाना लगता है मधुमक्खियों की आवाज़। Derry, but I like it here, लेकिन मुझे यहाँ रुकना पसंद है। I came in because I liked it, मैं यहाँ आया था क्योंकि मुझे ये जगह पसंद थी। When I looked over the wall, जब मैंने दीवार के ऊपर से देखा तो मुझे पसंद आया था ये जगह, इसीलिए मैं इसमें अंदर आया। Mister Lamb, if you had seen me you would not have come in, यदि तुमने मुझे देख लिया होता तो शायद क्या तुम अंदर आते? यदि तुमने मुझे देख लिया होता तो तुम अंदर आते इसमें? डेरी, नो, नहीं। मिस्टर लैम, नो, नहीं आते। Derry, it would have been trespassing, ये ट्रेसपासिंग था। ट्रेसपासिंग मीन्स अतिक्रमण करना, विदाउट परमिशन। ये मेरा आना तुम्हारी बिना अनुमति के था, मैं बिना अनुमति के आया तुम्हारे यहाँ अंदर। मिस्टर लैम, मिस्टर लैम कह रहे हैं फिर, मिस्टर लैम, आह, अरे दैट्स नॉट, अरे ऐसा नहीं, नहीं, वाई, क्यों ऐसी क्यों कह रहे हो तुम? Derry, I don't like being near people, मैं लोगों के पास जाना पसंद नहीं करता। व्हेन दे स्टेयर, जब वो मुझे घूरते हैं, when I see them being afraid of me, और जब मैं देखता हूं कि वो मुझसे डर जाते हैं लोग, तो मैं लोगों के पास जाना पसंद नहीं करता।
Mister Lamb, who could lock, sorry, you could lock yourself up in the room and never leave it, कि तुम अपने आप को लॉक, बंद कर सकते हो ताला लगाकर एक दर, एक कमरे में, अपने कमरे में अपने आप को बंद कर लो, एंड नेवर लीव इट, और उसको छोड़कर निकलो ही मत उस कमरे को। There was a man who did that, एक आदमी था जिसने ऐसा ही किया। ही वॉज अफ्रेड, वो डरा हुआ था। यू सी, तुम जानते हो, तुम जानते हो वो डरा हुआ था वो आदमी, एक आदमी ने ऐसा ही किया। ऑफ एवरीथिंग, हर चीज से डरता था वो आदमी। एवरीथिंग इन दिस वर्ल्ड, इस संसार की हर चीज से डरता था। A bus might run him over, उसको लगता था कोई बस मुझे कुचल देगी। और a man might breathe deadly germs into on to him, उसको लगता था कि कोई व्यक्ति सांस के साथ डेडली जर्म्स, खतरनाक कीटाणु मेरे ऊपर छोड़ देगा, ऐसा डर लगता था उसको। और अ डंकी माइट किक हिम, उसको डर लगता था कि कोई गधा मुझको लात मार देगा, टू डेथ, और वो मुझे मार देगा वो ला, लात मार करके। और lightning might strike him down, या फिर मुझ पर आकाशीय बिजली गिर पड़ेगी और मुझे मा-, मार देगी, ऐसा डर लगता था उसको। और he might love a girl, उसको लगता था हो सकता है किसी लड़की से मैं प्यार करूं, and the girl would leave him, और लड़की मुझे छोड़कर चली जाए। And he might slip on a banana skin and fall, and people, people who saw him would laugh their heads off. उसको ऐसा लगता था he might slip on a banana skin, कि वो किसी केले के छिलके पर से फिसल सकता है, एंड फॉल, और गिर सकता है, एंड पीपल, और वो लोग, हु सॉ हिम, जो उसको देखेंगे, देखेंगे, would laugh their heads off, जोर जोर से उसके ऊपर हंसेंगे। इन सारी चीजों से वो डरता था। सो, इसीलिए he went into his room, वो अपने कमरे में गया, एंड लॉक्ड द डोर, और दरवाजा बंद कर लिया उसने जाकर के, and got into his bed and stayed there, और जाकर अपने बिस्तर पर सो गया और वहीं ठहरा रहा उसी कमरे में। डेरी फॉरएवर, हमेशा के लिए वहीं रहा था क्या कमरे में? डेरी फॉरएवर, हमेशा के लिए वहीं रहा। Mister Lamb for a while, थोड़ी देर के लिए तो रहा कमरे के अंदर। देन व्हाट, फिर क्या हुआ? डेरी ने पूछा। मिस्टर लैम बोला, a picture fell off the wall on to his head and killed him, एक तस्वीर दीवार पर से उसके ऊपर गिर गई, एंड किल्ड हिम, और वो आदमी मर गया जो कमरे में था। Derry laughs a lot, Derry बहुत देर तक हंसता है। मिस्टर लैम, यू सी, तुम जानते हो। Derry, but you still say peculiar things, अभी भी तुम अजीब बातें कर रहे हो, विचित्र बातें कर रहे हो। Mister Lamb, peculiar to some, कुछ लोगों के लिए अजीब हो सकती हैं। Derry, what do you do all day, Derry पूछता है तुम पूरे दिन भर करते क्या हो यहाँ पे, इस जगह पे पूरे दिन क्या करते हो तुम यहाँ?
वो कह रहा है फिर मिस्टर लैम कह रहे हैं सिट इन द सन, धूप में बैठता हूँ, रीड बुक्स, किताबें पढ़ता हूँ। हाँ, you thought it was an empty house, तुमने सोचा था कि ये घर खाली है, but inside it is full, लेकिन अंदर से ये भरा हुआ है, बुक्स एंड अदर थिंग्स, और किताबें हैं और दूसरी चीज़ें हैं मेरे घर में, फुल, बिल्कुल भरा हुआ है मेरा घर। Derry, but there aren't any curtains at the windows, लेकिन खिड़कियों पर पर्दे नहीं हैं। Mister Lamb, I am not fond of curtains, मैं पर्दों का शौकीन नहीं हूँ, मैं छुपता नहीं हूँ, जो है सामने है, तुम अपने चेहरे को छुपाते रहते हो, मेरी पैर सभी के सामने है, तो कर्टन से मतलब मैं छुपता नहीं हूँ। शटिंग थिंग्स आउट, बाहर की चीज़ों को मैं, बाहर की चीज़ों से मैं छुपता नहीं हूँ, पर्दे नहीं लगाता। शटिंग थिंग्स इनसाइड, ना ही अंदर की चीज़ों को मैं बंद करता हूँ पर्दे लगा करके। I like the light and darkness, मुझे उजाला पसंद है और अंधेरा भी पसंद है। And the windows open to hear the wind, और मैं खिड़कियाँ खुली रखता हूँ हवा की आवाज़ सुनने के लिए। तो यहाँ पे वो संदेश देना चाहता है कि मुझे अच्छी बातें भी पसंद हैं और कोई कड़वी बात बोलता है मेरे पैर के बारे में वो भी ठीक है। यस आई लाइक दैट, हाँ मुझे भी ये पसंद है। When it is raining I like to hear it on the roof, जब बारिश हो रही होती है तो मैं छत पर बारिश की बूंदों को सुनना पसंद करता हूँ, अच्छी लगती है मुझे बारिश की बूंदें। So you are not lost are you, ओ तो तुम खोए हुए नहीं हो। आर यू, क्या तुम खोए हुए हो? नॉट ऑल टुगेदर, कि पूरी तरह से खोए हुए नहीं हो तुम, तुम्हारे अंदर अभी भी चेतना है। यू डू हियर थिंग्स, तुम चीज़ों को सुनते तो हो। यू लिसन, तुम सुनते हो चीज़ों को। जैसे मैं हवा को सुनता हूँ, मैं मधुमक्खियों के गुनगुनाने की आवाज़ को सुनता हूँ, तो तुम भी चीज़ों को सुनते तो हो। Derry, they talk about me downstairs, कि नीचे सीढ़ियों पर मेरे घर में मेरे बारे में बात की जाती है। When I am not there, जब मैं घर पे नहीं होता तो घर वाले मेरे बारे में बात करते हैं। What will he ever do, क्या करेगा ये लड़का। What is going to happen to him when we have gone, इस लड़के के साथ क्या होगा जब हम यहाँ से चले जाएँगे। तो वो कह रहा है मेरे माँ बाप मेरे बारे में बात करते हैं कि जब हम चले जाएँगे तो इस लड़के के साथ क्या होगा। How ever will he get on in this world, वो इन संसार में कैसे जीवित रहेगा, कैसे जिएगा इस संसार में। लुकिंग लाइक दैट, इस तरह से तो ये दिखता है इसका चेहरा। With that on his With that on his face, कि इसका चेहरा इस तरह से है। दैट्स व्हाट दे से, ये कहते रहते हैं मेरे बारे में। मिस्टर लैम, मिस्टर लैम कह रहा है फिर, Mister Lamb, Lord boy you have got two arms, हे भगवान लड़के, you have got two arms, तुमको दो हाथ मिले हैं, टू लेग्स, दो तुम्हारे पैर हैं, एंड आईज एंड ईयर्स, तुम्हारे कान भी हैं, आंख भी हैं। You have got a tongue and a brain, तुम्हारे पास एक जीभ है, तुम्हारे पास दिमाग है। You will get on the way you want, जैसा तुम चाहते हो वैसा तुम रह सकते हो। लाइक ऑल द रेस्ट, जिस तरह से शेष लोग रहते हैं संसार में उसी तरह से तुम रह सकते हो। If you choose and set your mind to to it, you could get on better than all the rest. If you choose, जैसा तुम पसंद करो, you set your mind to it, उस की तरफ अपना दृढ़ निश्चय कर लो, माइंड में रख लो उसको, सेट योर माइंड, अपना लक्ष्य बना लो। एंड इफ यू चूज, यदि तुम अच्छा जीवन चुनते हो तो उसे अपना लक्ष्य बना लो। You could get on better than all the rest, तुम ज़्यादा अच्छे तरीके से रह सकते हो अन्य लोगों की तुलना में। यदि तुम अपना लक्ष्य बना लो और चीज़ को चुन लो तो तुम अच्छे तरीके से रह सकते हो। हाउ, कैसे, वो पूछ रहा है कैसे रह सकता हूं मैं? Same way as I do, जैसे मैं रहता हूं इस तरह से रह सकते हो। Derry, do you have any friends, क्या तुम्हारे दोस्त हैं? डेरी ने उससे पूछा। हंड्रेड्स, सैकड़ों हैं। Derry, but you live by yourself in that house, it is a big house too, लेकिन तुम इस घर में अकेले रहते हो और ये बहुत बड़ा घर भी है। मिस्टर लैम, फ्रेंड्स एवरीवेयर, मित्र तो हर कहीं जगह होते हैं। पीपल कम इन, लोग अंदर आते हैं। एवरीबडी नोज मी, हर कोई मुझे जानता है। The gate is always open, दरवाजा सभी के लिए खुला हुआ है। They come and sit here, वो लोग यहाँ आते हैं और बैठते हैं। And in front of the fire in winter, और सर्दियों में आग के सामने आकर बैठ जाते हैं। Kids come for the apples and the pears, बच्चे आते हैं सेबों के लिए, एंड पियर्स नाशपाती के लिए, एंड फॉर टॉफ़ी, और टॉफ़ी लेने के लिए भी आते हैं। I make toffee with money, with honey, मैं शहद से टॉफ़ी बनाता हूँ। Anybody comes so have you, हर कोई आता है यहाँ पे, सो हैव यू, जिस तरह से तुम आए हो इस तरह से हर कोई आता है। Derry, but I am not afraid, लेकिन मैं डरा हुआ नहीं हूँ। Sorry, but I am not a friend, मैं कोई दोस्त नहीं हूँ तुम्हारा।
Mister Lamb, certainly you are, निश्चित ही तुम हो। So far as I am concern, जहां तक मेरा संबंध है, what have you done to make me think you are not, कि तुमने ऐसा क्या किया है जिससे कि मैं सोचूं कि तुम मेरे दोस्त नहीं हो। What have you done to, क्या किया है तुमने, टू मेक मी मेरे साथ, थिंक यू आर नॉट, कि मैं ये सोचूं कि तुम मेरे दोस्त नहीं हो, ऐसा क्या किया है तुमने मेरे साथ। You don't know me, Derry कह रहा है तुम मुझे जानते भी नहीं हो। You don't know where I I come from, तुमको ये भी नहीं पता कि मैं कहाँ से आया हूँ, और even what my name is, और यहाँ तक मेरा नाम क्या है ये भी तुमको नहीं पता। Mister Lamb, why should that signify, इन चीज़ों से क्या फ़र्क पड़ता है। Do I have to write all your particulars down, क्या मुझे तुम्हारी सारी जानकारियाँ लिखनी पड़ेंगी। And put them in a filing box, और उन सभी को एक डिब्बे में डालना पड़ेगा। Before you can be a friend, इससे पहले कि तुम मेरे दोस्त बनो तो क्या तुम्हारी सारी जानकारियां मुझे कागज पे लिखनी पड़ेंगी और उसे एक संदूक में रखना पड़ेगा। Derry, I suppose not, no, मैं मानता हूं कि ऐसा नहीं करना, ऐसा नहीं होता है, दोस्त बनाते हैं तो ऐसी जानकारियां नहीं नहीं लिखते हैं। Mister Lamb, you could tell me your name, Mister Lamb कह रहे हैं तुम मुझे तुम्हारा नाम बता सकते हो कि भाई तुम्हारा नाम क्या है मुझे बताओ। इफ यू चूज, यदि तुम्हें अच्छा लगे, and not if you didn't, और यदि तुम्हें अच्छा नहीं लगे तो मत बताओ। फिर डेरी कह रहा है, Derry, only it is Derek, कि केवल डेरेक है मेरा नाम, बट आई हेट दैट, मुझे डेरेक नाम से नफरत है, डेरी, डेरी सही है। If I am your friend, यदि मैं तुम्हारा दोस्त हूं, you don't have to be mine, तो तुम्हें एक काम मेरा करना होगा, डायरेक्ट नहीं कहना है मुझे, डायरेक्ट मत कहो, आई चूज दैट, मैंने चुना है, मैंने डेरी चुना है, तो मुझे डायरेक्ट मत बुलाओ, डेरी कहो मुझे। मिस्टर लैम, सर्टेनली, निश्चित ही भाई डेरी कहूंगा। Derry, I might never come here again, मैं यहां दोबारा शायद नहीं आ सकता हूं। You might never see me again, तुम शायद मुझे दोबारा नहीं देख सकते हो। And then I couldn't still be a friend, तो फिर मैं तुम्हारा दोस्त कैसे हो सकता हूं बताओ। मैं हो सकता है दोबारा यहाँ आऊं ही नहीं, तुमको मैं यहाँ दुखी दिखूं ही नहीं, तो तुम्हारा दोस्त कैसे हो सकता हूं मैं। मिस्टर लैम, वाई नॉट, क्यों नहीं हो सकते। हाउ कुड आई, कैसे हो सकता हूं मैं तुम्हारा दोस्त। डेरी बोल रहा है, you pass people in the street and you might even speak to them, बहुत से लोग इस गली से गुजरते हैं और हो सकता है तुम उनसे बात भी करते हो, but you never see them again, और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको तुम दोबारा से नहीं देखते हो। It doesn't mean they are friends, इसका मतलब ये नहीं है कि वो दोस्त हैं, कि बहुत से लोग आते जाते हैं और वो दोबारा आते नहीं हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम सभी को अपना दोस्त कह लें।
Mister Lamb, doesn't mean they are enemies, इसका मतलब ये नहीं है कि वो शत्रु हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो शत्रु हैं। Derry, no they are just nothing, नहीं वो कुछ भी नहीं है, पीपल दैट्स ऑल, कि वो लोग कुछ भी नहीं है। डेरी ऐसा कह रहा है कि जो आते जाते हैं उनको हम अपना दोस्त कैसे कह सकते हैं जो दोबारा आते ही नहीं है। Mister Lamb, people are never just nothing, never, लोग हमेशा कुछ भी कभी नहीं है, कुछ भी नहीं कह सकते तुम लोगों को, कुछ नहीं, कुछ नहीं कह सकते लोगों को। There are some people I hate, कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मैं घृणा करता हूं, डेरी कह रहा है। Mister Lamb, that would do you more harm than any bottle of acid, कि जो तुम घृणा करते हो ना लोगों से, ये तुमको ज़्यादा हानि पहुंचाएगा than any bottle of acid, किसी एसिड की बोतल की तुलना में, किसी तेजाब की बोतल की तुलना में तुम लोगों से जो घृणा करते हो ना, ये ज़्यादा हानि पहुंचाएगा। Acid only burns your face, घृणा केवल तुम्हारे चेहरे को जला, जलाती है, नो सॉरी, तेजाब ने केवल तुम्हारे चेहरे को जलाया है। डेरी, ओनली केबल, केबल कह रहे हो तुम, तो उसके कहने का मतलब है कि तेजाब ने तुम्हारे चेहरे को जलाया है और घृणा तुम्हारे अंदर की गुणों को जला देगी। Like a bomb only blew off my, blew up my leg, जिस तरह से बॉम्ब ने, एक विस्फोट ने मेरे पैर को उड़ा दिया था। There is worse thing can happen, इससे भी ज़्यादा कुछ गलत हो सकता था मेरे साथ। You can burn yourself away inside, तुम अपने आप को अंदर से जला सकते हो, ऐसी घृणा करके तुम अपने आप को अंदर से जला सकते हो, तो तुम घृणा मत करो लोगों से। डेरी, डेरी कह रहा है after I had come home, जब मैं घर से आ गया था, वन पर्सन सैड, एक आदमी बोला, जब मैं घर से आ गया था तो एक आदमी बोला था, after I had come home, जब मैं घर से आ गया था, वन पर्सन सैड, एक आदमी ने कहा था, he would have been better off stopping in there, कि ज़्यादा अच्छा रहेगा कि ये लड़का यहीं पे ठहरा रहे, इन द हॉस्पिटल, अस्पताल में ही। तो कह रहा है कि जब मैं अस्पताल से आया था, हॉस्पिटल से आया था, जब मेरा चेहरा जला हुआ था तो मैं हॉस्पिटल गया, और जब मैं हॉस्पिटल से वहाँ से छुट्टी हुई मेरी, तो एक आदमी कह रहा था कि ज़्यादा अच्छा रहे ये लड़का यहीं पे ठहरा रहे हॉस्पिटल में। He would be better off with others like himself, ये अच्छा रहेगा कि ये अपने जैसे लोगों के बीच में रहे, कि जो जले हुए चेहरे वाले लोग हैं ऐसे ही लोगों के बीच में रहे तो ज़्यादा अच्छा है।
She thinks blind people only ought to be with other blind people. वो सोचती थी, कोई महिला है, कोई महिला सोचती है कि blind people only ought to be with other blind people, कि अंधे लोगों को अंधे लोगों के साथ में रहना चाहिए, and idiot boys with idiot boys, और मूर्ख लड़कों को मूर्ख लड़कों के साथ में ही रहना चाहिए। Mister Lamb, and people with no legs all together, और बिना पैर वाले लोगों को भी साथ रहना चाहिए। डेरी, दैट्स राइट, ये सही है, ऐसा ही कहते हैं लोग कि जो जैसा है उसके साथ ही रहे। Mister Lamb, what kind of world would that be, वो संसार कैसा रहेगा जहां एक जैसे ही लोग रहते हैं। Derry, at least there would be nobody to stare at you, कम से कम कोई ऐसा तो नहीं होगा जो तुम्हारी तरफ घूरे, because you weren't like them, क्योंकि तुम उनके जैसे नहीं हो। भाई तुम एक पैर वाले हो तो एक पैर वालों के बीच में रहो, तो कोई एक दूसरे की तरफ घूरेगा तो नहीं। जैसे मेरे चेहरा जला हुआ है तो मैं जले हुए चेहरे वालों के बीच में रहूंगा तो कोई मुझे देखेगा नहीं। मिस्टर लैम, मिस्टर लैम कह रहा है फिर, so you think you are just the same as the other people with burn faces, तो तुम ऐसा सोचते हो कि तुम वैसे ही हो जैसे दूसरे लोगों के जले हुए चेहरे हैं, क्या तुम उनके ही जैसे हो? Just by what you look like, कि भाई तुम बाहर से दिखते हो तो क्या तुम उनके ही जैसे हो गए? आह, एवरीथिंग इज डिफरेंट, हर चीज़ अलग अलग होती है। एवरीथिंग इज द सेम, चाहे बाहर से एक जैसी हो चीज़ें, बट एवरीथिंग इज डिफरेंट, लेकिन हर चीज़ इटसेल्फ अंदर से अलग अलग होती है। दो व्यक्तियों के चेहरे एक जैसे हों लेकिन उनके गुण अलग अलग होंगे। मिस्टर लैम्ब ये कहना चाहता है। How do you make all that out, तुम ये सारी बातें कैसे कर लेते हो, कैसे अंदाजा लगा लेते हो सारी बातों का कि दो चीजें एक जैसी हो सकती हैं लेकिन अंदर से वो अलग अलग होंगी। भाई दो आप अमरूद लीजिए, दो सेब लीजिए, तो बाहर से दिखने में एक जैसे हो सकते हैं लेकिन टेस्ट अलग अलग होगा, कोई खट्टा निकलेगा कोई मीठा निकलेगा। मिस्टर लैम कह रहा है वॉचिंग, लिसनिंग, थिंकिंग, देख करके, सुन करके और सोच करके मैं अंदाजा लगाता हूं चीजों का। I would like a place like this, Derry कह रहा है मुझे ये स्थान बड़ा पसंद आया है। A garden, I would like a house with no curtains, मैं भी एक ऐसा घर चाहूंगा जिसमें पर्दे नहीं हो। Mister Lamb, the gate is always open, दरवाजा हमेशा खुला हुआ है, आ जाओ। Derry, but this is not mine, ये घर लेकिन मेरा नहीं है। Everything is yours if you want it, हर चीज तुम्हारी है यदि तुम चाहते हो तो हर चीज तुम्हारी है।
Everything is yours if you want it, यदि तुम चाहते हो हर चीज़ तुम्हारी है। What is mine is anybody's, जो कुछ मेरा है वो सभी का है, मिस्टर लैम कह रहा है। So I could come here again, तो क्या फिर मैं दोबारा आ सकता हूँ? Even if you were out, चाहे तुम बाहर हो घर से तो मैं क्या आ सकता हूँ? I could come here, तो क्या मैं यहाँ आ सकता हूँ चाहे तुम बाहर हो भले? सर्टेनली, निसंदेह। You might find others here, तुमको यहाँ दूसरे लोग मिल जाएंगे। ऑफ कोर्स, वास्तव में दूसरे लोग मिल जाएंगे। ओह, डेरी कह रहा अच्छा ये बात है। तो यहाँ पे हमारा पार्ट सेकंड खत्म होता है। पेज नंबर 82 से हम पार्ट थर्ड स्टार्ट करने वाले हैं। थर्ड पार्ट रहेगा पेज नंबर 82 से, 82 पेज से पढ़ेंगे हम पार्ट थर्ड। बने रहिए अपने इंग्लिश गुरु उमेश चौधरी के साथ। मेरे YouTube channel English by Umesh Guru को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। पढ़ेंगे 82 पेज से आपका पार्ट थर्ड और वहीं पे आपके इस लेसन को ख़त्म करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरे साथ बने रहे।